Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको peplum baby top with circle palazzo बनाना बताऊंगी। तो पहले मैं पेप्लम टॉप की cutting करने वाली हूँ। नेक्स्ट video में इसका प्लाजो की cutting बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने आधा मीटर प्रिंटेड फैब्रिक लिया हुआ है और एक मीटर मैंने ये जॉर्जेट का फैब्रिक लिया हुआ है और आधा मीटर से भी कम मैंने अस्तर लिया हुआ है। तो इस तरह से हमें तीन फैब्रिक लेने होंगे। तो सबसे पहले हम अस्तर पर टॉप की cutting करेंगे। तो अस्तर को मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो भी इसकी बंद वाली साइड है और नीचे से दोनों साइड इसकी खुली हुई है। इस तरह से फैब्रिक को मैंने फोर लेयर में बिछाया हुआ है और इसकी जो लंबाई है वो मैंने तेरह इंच की रखी है। ये बारह इंच की लंबाई हमारी रेडी होगी। अभी ऊपर से शोल्डर के लिए हमें पाँच इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि हम इसमें स्ट्रैप अटैच करने वाले हैं तो शोल्डर हमें पाँच इंच का लेना है। और आर्म होल की लंबाई के लिए भी हमें पाँच इंच पर ही निशान लगाना है। पाँच इंच पर निशान लगाते हुए हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो आपकी बेबी की चेस्ट का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने नौ इंच पर निशान लगाया है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट करके दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। अभी नीचे से हमें बेबी की कमर की चौड़ाई का चौथा भाग करना है और उसमें भी हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने आठ इंच पर निशान लगाया है। वेस्ट का फोर्थ पार्ट करके दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। अभी हमें एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अभी हम गले की चौड़ाई के लिए ढाई इंच पर निशान लगाएंगे। ढाई इंच से ज़्यादा गले की चौड़ाई नहीं रखनी है क्योंकि हम इसमें स्ट्रैप अटैच करने वाले हैं। अभी हम गले की लंबाई के लिए निशान लगाएंगे। तो गले की लंबाई के लिए हमें चार या फिर साढ़े चार इंच पर ही निशान लगाना है, क्योंकि हम इसमें आगे और पीछे का गला सेम ही बनाने वाले हैं। तो गले की लंबाई हमें चार या फिर साढ़े चार इंच की लेनी है। अभी जो हमने ढाई इंच पर निशान लगाया है उसके नीचे हमें तीन इंच पर निशान लगाना है। ये हमारी स्ट्रिप की लंबाई रहेगी, तो हमें तीन इंच पर निशान लगाते हुए एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। इस तरह से हम एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे और जो हमने गले की लंबाई के लिए निशान लगाया है उस निशान के साथ हमें इस निशान को मिलाते हुए राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। इस तरह से हम राउंड शेप ड्रॉ कर देंगे गले की लंबाई तक। अभी जो हमने स्ट्रिप के लिए निशान लगाया है उस निशान को हमें आर्म होल के साथ राउंड शेप देते हुए मिला देना है। जैसे आप video में देख सकते हैं उसी तरह से हमें आर्म होल के साथ मिलाते हुए इस तरह से राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। अभी जो ऊपर हमने लाइन ड्रॉ की है उस निशान को हमें याद रखना है। तो ये हमारी स्ट्रिप की लंबाई रहेगी जो हमने तीन इंच पर निशान लगाकर लाइन ड्रॉ की है, तो ये हमें ध्यान में रखना है। उसके बाद हमें इसकी cutting कर देनी है। देखिए इस तरह से हमें इसकी cutting कर देनी है।
अभी ये ऊपर वाला हिस्सा हमारे किसी काम का नहीं है, सिर्फ स्ट्रिप की लंबाई हमें ध्यान में रखनी है और ये दो पार्ट है आगे और पीछे के लिए। अभी सेम इसी तरह से हम मेन फैब्रिक पर भी इसकी कटिंग कर देंगे, प्रिंटेड फैब्रिक पर भी। तो मैंने ये दूसरा वाला फैब्रिक लिया हुआ है क्योंकि मेरा वो फैब्रिक कम पड़ रहा था, तो मैंने दूसरा प्रिंटेड फैब्रिक लेकर इसकी कटिंग कर दी है दोनों ही पार्ट्स की। अभी हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे। तो ये मेरा एक मीटर का जॉर्जेट का फैब्रिक है, इसमें मैं अस्तर नहीं लगाने वाली हूँ। तो इसे हमें एक बार फोल्ड करना है, तो ये हमारा डबल फोल्ड हो जाएगा। उसके बाद हमें इसे इस तरह से ट्रायंगल शेप में फोल्ड फोल्ड कर लेना है। तो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो इसकी खुली हुई साइड है। इस तरह से मैंने इसे ट्रायंगल शेप में फोल्ड किया हुआ है। अभी ऊपर का जो कोना है उसके ऊपर हमें टॉप का कोई भी एक पार्ट इस तरह से रख देना है और एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है। जैसे हमारा टॉप का पार्ट है उसी तरह से हमें लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अभी टॉप पार्ट को हटा देंगे और जो हमने लाइन ड्रॉ की है उसके आधा इंच ऊपर की तरफ हमें इस तरह से राउंड शेप देते हुए एक और लाइन ड्रॉ कर लेनी है। आधा इंच ऊपर की तरफ रखना है। अभी 12 इंच की हमारी चोली यानी कि ऊपर का टॉप पार्ट रेडी होगा। तो नीचे की लंबाई भी हम 12 इंच की रखेंगे, तो टोटल लंबाई हमारी 24 इंच की रेडी होगी। अभी 12 इंच को ऊपर रखते हुए हमें नीचे 12 इंच पर निशान लगाना है। तो एक इंच हम सिलाई के लिए रखेंगे, तो टोटल हमें 13 इंच पर निशान लगाना है। तो पूरी लंबाई हम 25 इंच की रखेंगे, एक इंच हमारा सिलाई मार्जिन में जाएगा। इस तरह से हमें लंबाई के लिए निशान लगाना है। अभी जो हमने कमर के लिए निशान लगाया है उसके नीचे हमारा 13 इंच का निशान आना चाहिए। अभी कोने से पकड़ते हुए हमें देख लेंगे इसकी कितनी लंबाई आई है। तो ये मेरी 21 इंच की यानी कि 21 इंच की लंबाई आई है। इसी तरह से हमें मेजर टेप को कोने के ऊपर रखते हुए 21 इंच पर निशान लगाते जाना है और एक राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है 21 इंच पर निशान लगाते हुए। आप बॉटम पार्ट की लंबाई अपनी पसंद से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है। अभी इसे हम खोल देंगे तो ये कुछ इस तरह से नज़र आएगा। अभी एक साइड इसकी जो बंद वाली साइड है उसे भी हमें कट करके अलग कर देना है। तो इस तरह से ये दो पार्ट हो जाएंगे आगे और पीछे के लिए। आप देख सकते हैं ये दो पार्ट कट हो चुके हैं आगे और पीछे के लिए। आप चाहे तो इसमें अस्तर भी लगा सकते हैं। अभी मैंने ये दो स्ट्रिप ली हुई है और इसकी चौड़ाई मैंने दो इंच की रखी है और लंबाई जितनी हमने स्ट्रिप की लंबाई तीन इंच की रखी थी तो उसका डबल छः इंच होता है। और एक इंच हमें सिलाई के लिए एक्स्ट्रा लेना है। दोनों साइड से हम आधा आधा इंच दबाएंगे तो एक इंच हमें एक्स्ट्रा लेना है। तो टोटल मैंने सात इंच की पट्टी कट की हुई है।
अभी इस पट्टी को हमें इस तरह से दोनों साइड से फोल्ड करना है। उसके बाद हमें एक और बार फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। इस तरह से हमें स्ट्रिप को रेडी कर लेना है। इसी तरह से दूसरी स्ट्रिप को भी हम दोनों साइड से फोल्ड करेंगे। उसके बाद एक बार फिर से फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे। तो देखिए मैंने दोनों स्ट्रिप को रेडी कर लिया है। अभी हमें कोई भी टॉप का एक पार्ट सीधा रखना है और जहाँ पर हमारा नेक का और आर्म होल का जो कोना है उसके ऊपर हमें दोनों स्ट्रिप को इस तरह से रख देना है। टॉप का पार्ट सीधा ही रखेंगे। उसके बाद हमें इसके ऊपर अस्तर को रखना है और इसके आर्म होल पर, नेक पर और दूसरे साइड के आर्म होल पर हम सिलाई लगाएंगे। स्ट्रिप को अंदर की तरफ रखना है। तो देखिए इस तरह से मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी हम इसमें छोटे-छोटे कट लगाएंगे। तो कट लगाते वक्त ध्यान रहे हमारी सिलाई नहीं कटनी चाहिए। उसके बाद हमें अस्तर को उल्टी साइड पर पलट देना है। तो ये स्ट्रिप इस तरह से हमारी बाहर की साइड पर निकल कर आएंगी। देखिए इस तरह से। उसके बाद हमें इसके ऊपर कवर सिलाई लगा देनी है और इसे तीनों साइड से अस्तर के साथ जॉइंट कर लेना है। तो देखिए मैंने इसके ऊपर कवर सिलाई लगा दी है और इसे अस्तर के साथ मैंने जॉइंट भी कर लिया है। अभी हम दूसरे पार्ट में स्ट्रिप को जॉइंट करेंगे। तो पहले हमें अस्तर वाला पार्ट रखना है और जो पहले वाला हमारा टॉप का पार्ट है उसे हम सीधा ही रखेंगे और अस्तर के ऊपर जो हमारे नेक वाला और आर्म होल वाला जो कोना है उसके ऊपर हमें इस तरह से दोनों स्ट्रिप को रखना है। उसके बाद जो हमारा टॉप का पार्ट है उसे हमें उल्टा रखना है। तो ध्यान रहे टॉप का पार्ट उल्टा रखेंगे। उसके बाद हमें इसमें सिलाई लगा देनी है आर्म होल के ऊपर, नेक पर और दूसरे साइड के आर्म होल के ऊपर। उसके बाद जो हमारा मेन फैब्रिक वाला पार्ट है उसे हम इस तरह से पलट देंगे और कवर देंगे तो ये स्ट्रिप हमारी बाहर की साइड इस तरह से निकल जाएंगी। उसके बाद हम इसे भी अस्तर के साथ जॉइंट कर लेंगे। तो देखिए मैंने इस तरह से दूसरा वाला पार्ट भी रेडी कर लिया है और ये दोनों स्ट्रिप इस तरह से हमारे सेंटर में रहेंगी। अभी हम इसमें बॉटम का पार्ट अटैच करेंगे। तो ये हमारा बॉटम वाला जो पार्ट है उसे हमें सिंपली उल्टा रखना है टॉप पार्ट के ऊपर और इसमें हमें सिलाई लगा देनी है। और दूसरे पार्ट के ऊपर भी हमें बॉटम का पार्ट उल्टा रखना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। तो हम दोनों बॉटम पार्ट को अटैच कर लेंगे दोनों साइड से। तो देखिए मैंने बॉटम पार्ट को अटैच कर लिया है दोनों ही साइड से। अभी हमें टॉप पार्ट को उल्टा कर लेना है। इस तरह से हम इसे उल्टा कर लेंगे और जहाँ तक हमारी कमर की चौड़ाई है वहाँ तक हम दो इंच का गैप रखेंगे। उसके बाद नीचे से हमें एक इंच का गैप रखते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। इसी तरह से हम दूसरी साइड पर भी फिटिंग की सिलाई लगा देंगे। उसके बाद जो नीचे की बॉर्डर है उसमें अगर आप स्टिच करवाएंगे तो इसका फॉल बहुत ही अच्छे से आता है, तो आपको स्टिच ही करवानी होगी।
या फिर आप चाहे तो इसकी बॉर्डर को इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए भी इसमें सिलाई लगा सकते हैं पूरे राउंड में। तो देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है दोनों ही साइड से और नीचे की जो बॉर्डर है उसे भी मैंने डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। और इसी के साथ ये हमारा peplum baby top बनकर रेडी हो चुका है और यह है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और इसके नीचे का जो सर्कुलर प्लाजो है उसकी कटिंग और स्टिचिंग मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.